नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो शेयर किया था जिसमें आपको बताया था कि Delhi Legislative Assembly से एक टनल डिस्कवर हुई है और ये सीक्रेट टनल है जो कि Delhi Legislative Assembly को रेड फोर्ट यानी लाल किला से जोड़ती है। तो अब उसी Delhi Legislative Assembly में और एक चौंका देने वाली डिस्कवरी हुई है। ये क्या है? ये Delhi Legislative Assembly से एक execution room मिला है, यानी एक ऐसा कमरा जहां पर फांसी दिया जाता था, जिसको गैलोज भी कहते हैं, उसको ढूंढा गया है। तो आइए आज की इस क्लास में इसी टॉपिक पर चर्चा करते हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम Kinjal Choudhary है, आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है, यहाँ पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं। एंड आपको कहना चाहूँगा, अगर आप Unacademy सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म है, तो अगर आपको लोन फैसिलिटी अवेल करनी है तो जाके उसे फिल करें, KC10 code का इस्तेमाल करें तो उससे आपको मेरी मेंटरशिप भी मिलती है। तो दोस्तों, न्यूज़ में क्या है? न्यूज़ में है British era टनल तो मिला ही था Delhi Legislative Assembly से, अब वहां पे एग्जीक्यूटिव execution room भी मिला है जहां पे गैलोज कहते हैं या फिर जहां पर फांसी दी जाती है। तो न्यूज की बात अगर हम करें, इसी पर चर्चा करें, तो ये देखिए आप देख सकते हैं, this is Delhi Legislative Assembly. तो Delhi Legislative Assembly में कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं, काफी आलीशान बिल्डिंग है लेकिन बहुत पुरानी बिल्डिंग है एंड अब लगभग 100 साल इसके होने वाले हैं। तो इस प्रकार का यहाँ पे एक execution room भी मिला है और ये Delhi Legislative Assembly के स्पीकर हैं और ये मीडिया से इंटरेक्ट भी कर रहे हैं इसके बाद। तो एक British era टनल के मिलने के बाद Delhi Legislative Assembly से एक गैलोज रूम यानी वो कमरा जहां पर फांसी दी जाती है वो भी पाया गया है। तो जो दिल्ली assembly के स्पीकर हैं राम निवास गोयल जी, जैसा आप तस्वीर में देख सकते हैं, तो उन्होंने कहा है कि उनको एक वर्कर ने इन्फॉर्म किया कि एक दीवार यहां पर बड़ी कमजोर लग रही है। एक्चुअली Delhi Legislative Assembly को अगले इंडिपेंडेंस डे में 15 अगस्त तक ओपन करना है टूरिस्ट के लिए, तो टूरिस्ट भी आएंगे जब assembly सेशन में नहीं है तब टूरिस्ट आए और आके इसको विजिट करें। तो वहीं पर काफी रिनोवेशन वर्क चल रहा है। तो एक वर्कर ने कहा कि एक दीवार है, वो अगर देखे तो हॉलो लग रही है, उसको खटखटाने पे उनको ऐसा लगा। तो इसके बाद उन्होंने आदेश दिया कि दीवार को ढा दें, दीवार को गिरा दें। तो इसके बाद वो दीवार को गिराते हैं और उसके ठीक पीछे इनको इस प्रकार का execution room देखने मिलता है और वहीं पर गैलोज मिलता है। तो Delhi Legislative Assembly अगर आप देखें तो ये 1911 की बिल्डिंग है, काफी पुरानी बिल्डिंग है, तो माफ कीजिएगा 100 साल इसके हो चुके हैं। तो ये बिल्डिंग अगर आप देखें तो 1911 की है और ब्रिटिश जब कैलकाटा से दिल्ली अपनी कैपिटल को मूव किए थे तो उस वक्त इसको इस्तेमाल किया जाता था भारत की इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की तरह। उसके बाद क्या होता है, 1926 में जो इस वक्त की पार्लियामेंट है उसका निर्माण होता है और नई बिल्डिंग में पार्लियामेंट शिफ्ट हो जाती है। तो इसके साथ नई बिल्डिंग सेंट्रल दिल्ली में शिफ्ट हो जाती है और उसके बाद इस बिल्डिंग को एज अ कोर्ट रूम इस्तेमाल किया जाता है। तो दिल्ली assembly स्पीकर का, Delhi Legislative Assembly के स्पीकर का, उनका जो वर्जन है, उनका जो कहना है, उनका कहना है कि जो रिवोल्यूशनरीज थे वो रेड फोर्ट से इस कोर्ट रूम में लाए जाते थे और इसके बाद वहां पर उनको ट्राई किया जाता था और अगर वो कन्विक्टेड प्रूव होते थे और वर्दी ऑफ जैसा भी कन्विक्शन है जिस प्रकार का, अगर उनको लगता था जज ने अगर फांसी की सजा दे देते थे वो, तो उसके बाद उनको नीचे इन्हीं हॉल्स में एग्जीक्यूट कर दिया जाता था। तो इस वजह से यहाँ पे ये गैलोज यहाँ पर मिले हैं, इसके पीछे यही कहानी बता रहे हैं। तो फ्यूचर प्लान क्या है? फ्यूचर प्लान अगर आप देखें दोस्तों तो आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट को तुरंत इत्तला किया गया कि आइए आके bricks, wood and other iron rod से उनकी एज डिटरमिन करें। साथ ही साथ आपको कहना चाहूंगा जो दिल्ली assembly है, वैसे तो आपको जैसा मैंने बताया सौ साल से ज्यादा पुरानी बिल्डिंग है, इसके बावजूद आप देखें तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ india के अंडर नहीं आती है। तो जो दिल्ली assembly के स्पीकर हैं श्री गोयल जी, उन्होंने कहा है कि Delhi Legislative Assembly टूरिस्ट के लिए जल्दी ओपन हो जाएगी और जब सेशन Delhi Legislative Assembly की नहीं होती है उस वक्त टूरिस्ट जाके वहां पर उसको विजिट कर पाएंगे। तो उनका जो प्लान है, काफी तेजी से रिनोवेशन वर्क चल रहा है, जोर शोर से काम चल रहा है। तो लगभग आप उम्मीद कर सकते हैं कि अगले इंडिपेंडेंस डे तक यानी पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस तक ये टूरिस्ट के लिए ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। Pathfinder चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसके सिवा Unacademy जब भी आप सब्सक्रिप्शन लेने वाले हैं तो use the code K C one zero, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो इससे आपको सिर्फ टेन परसेंट ऑफ नहीं मिलेगा, इससे आपको मेरी मेंटरशिप मिलेगी, हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of G S, S A and geography optional को कवर करती है। तो आप निश्चिंत होके Unacademy subscription K C one zero code से ले सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों एनुअल प्राइस हाइक शेड्यूल हो चुका है, सोलह दिसंबर को प्राइस हाइक होने वाला है, तीन हजार रुपए से प्राइस हाइक होगी जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों। तो इसको अपने हाथ से जाया ना होने दें। प्लस कॉम्बो सब्सक्रिप्शन की कीमत इकसठ हजार सात सौ चार हो जाएगी और उसके बाद मेगा प्राइस हाइक आएगी तो और भी दाम बढ़ जाएंगे। तो अगर आप Unacademy सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हैं तो ये परफेक्ट टाइम है। इसके सिवा दोस्तों प्लस जीएस सब्सक्रिप्शन की कीमत भी दो हजार रुपए से बढ़ने वाली है और उसके बाद मेगा प्राइस हाइक आ जाएगी। तो इसके पहले जल्दी से जाएं Unacademy सब्सक्रिप्शन ले लें यूजिंग द कोड के सी वन जीरो। तो मेगा कॉम्बैट भी है दोस्तों उन्नीस दिसंबर सुबह ग्यारह बजे। तो इसमें iPad, laptop, Kindle and Fitbit वगैरह सब कुछ आपको हम प्रोवाइड कर सकते हैं अगर आप अच्छा रैंक लाते हैं। तो ये सब प्राइस है, तो इसका फायदा उठाएं एंड मेक श्योर आप अपना बेस्ट दें इस संडे को। साथ साथ दोस्तों फ्री टेस्ट सीरीज है जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, तो इनका हिस्सा भी आप बन सकते हैं। और साथ साथ लोन की भी फैसिलिटी हम प्रोवाइड कर रहे हैं, तो बस जाएं, जाके लोन फैसिलिटी अवेल करें दोस्तों। तो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, फॉर्म है, उसको फिलअप करें। उसके बाद मैं और मेरी टीम आपसे कनेक्ट करेंगे हम, और आपको Loan Process हो सके इस पर हम ध्यान ज़रूर रखने वाले हैं। तो बस KC10 code का इस्तेमाल करें और Kinjal Choudhary educator name fill up करें। इसके सिवा दोस्तों UPSC preparation के लिए आइकनिक सब्सक्रिप्शन का बेनिफिट है, तो वो लाइव मेंटरिंग है, स्टडी प्लानर है, मेंस क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस है, और साथ साथ दोस्तों जो सब्सक्रिप्शन की कीमत है एक साल की plus subscription after using the code KC10, इसकी कीमत है पैंतालीस हजार रुपए। एक साल की आइकनिक सब्सक्रिप्शन की कीमत after using code KC10 sixty seven thousand fifty rupees है, और ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की कीमत एक साल की है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए। पंद्रह दिसंबर से नए UPSC CSE बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं, तो इनका हिस्सा आप जरूर बने। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.